भूवी के जवानी के दिन याद आ गए। एक बॉल पे दो रन चाहिए थे, रवि अश्विन भी दो बॉल्स पे दो रन बना के खड़े हुए थे। भूवी की विकेटें थी दो, कमिंस की विकेटें थी दो जिन्होंने पिछला ओवर किया था। 201 का टारगेट था। हैदराबाद पिछले दो मैच हार चुका था। ये दो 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 देख के मेरा दिमाग घूम रहा था कि ये मैच कौन जीतेगा, लेकिन दिल कह रहा था कि राजस्थान ये चेज कर जाएगा। लेकिन जो बुनियाद रखी वो रखी Pat Cummins ने पिछला ओवर डाल के सेकंड लास्ट, और आखिरी बॉल पे जब दो रन चाहिए थे, लग रहा था कि राजस्थान जीत जाएगा, because already T twenty cricket में हम क्या देखते हैं कि ऐसे टारगेट चेज हो जाते हैं, मतलब बॉलर्स, हैदराबाद जैसी विकेट। हालांकि ग्राउंड में लोगों ने आज तवक्को की हुई थी, उम्मीद की हुई थी कि 300 लगेगा, लेकिन चलो 200 ही सही। अब तो ipl में 200 भी कम लगता है। बहुत ज्यादा निराश होंगे असम के मेरे सारे भाई, क्योंकि रियान पराग की टीम हार गई। और रियान पराग, मुझे पता है बड़े लोग वेट कर रहे थे कि आज अपना शतक लगाएंगे, क्योंकि आपको याद होगा मैंने कहा था कि रियान पराग इस ipl में एक शतक लाजमी लगाएंगे, और आज हम बहुत क्लोज थे, बट अभी भी ipl के कुछ मैचेस रहते हैं। Very disappointing, but I wanted Riyan to score hundred, but चलो आगे लाजमी करेंगे। लेकिन चलो कुछ लोग कहते हैं चौथे नंबर पे आके बड़ा मुश्किल है यार, थोड़े से रन रह गए थे, फिर कर लेगा, देखना कितना क्लोज आ गया था वो। यार मैं नोट कर रहा हूं कि जिसका भारतीय टीम में नाम आ गया वर्ल्ड कप में, उस ज्यादातर प्लेयर्स को कुट पड़ना शुरू हो गई है। Yuzi Chahal went for 62 run यार, Sanju Samson जीरो पे आउट हो गए, और Jos Buttler by the way चले जाएंगे। राजस्थान ने हंड्रेड परसेंट प्ले ऑफ खेलना है, हंड्रेड परसेंट मुझे तो फाइनल में भी नजर आ रही है, ट्रॉफी उठाते हुए नजर आ रही है। फाइनल स्टेज में जॉस बटलर नहीं होंगे तो राजस्थान उसको किस तरह टैकल करेगी? क्या वो तो नहीं होगा कि एक मेन प्लेयर निकल गया तो टीम का मोमेंटम टूट जाए? यशस्वी शुक्र है उनका नाम आया हुआ है, ही स्कोर्ड वेल। फिर उसके बाद ओवरऑल मैच की बात करें तो हैदराबाद से अगर हम शुरू करें, नितेश ने बड़ा इंप्रेस किया यार, उन्होंने पहले भी ipl में अपनी बैटिंग की झलक दिखाई थी। ऊपर से ट्रेविस हेड ने भी रन किए, लेकिन उस तरह से वो अपना जलवा नहीं दिखा पाए। लेटर ऑन द स्टेज उस तरह से नहीं वो कर पा रहे जो शुरू में उन्होंने अपने बारे में खौफ और टेरर फैला दिया था, उसको वो उस तरह से कंटिन्यू नहीं कर पा रहे। उसके बाद क्लासन ने भी ऑब्वियसली नीचे से फिर अपनी क्लास दिखाई और बहुत ही पावरफुल प्लेयर बनते जा रहे हैं। और दुनिया में जितनी भी टी ट्वेंटी क्रिकेट है उनकी कोशिश होगी क्लासन को हर दफा अपनी टीम में सेलेक्ट करने की, और हर बंदे की भाग दौड़ लगी होगी कि हमने क्लासन को रखना है। देखिए भुवी ने तो अपनी जवानी की याद करवा दी दोबारा से आखिरी ओवर में मैच जितवा के, लेकिन जो बुनियाद रखी ना, जो ये बीज बोया जीत का, वो पैट कमिंस के ओवर ने बोया था। वो बड़ा मेन ओवर था, मतलब पहले उन्होंने विकेट भी चटखाई और उसके बाद जो उन्होंने आखिरी दो तीन बॉल डॉट किए हैं, वहां से सही प्रेशर जनरेट हुआ है। आखिरी ओवर इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन आखिरी ओवर तक मैच ही नहीं जाता, तो सेकंड लास्ट ओवर कभी कभी उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है टी ट्वेंटी क्रिकेट में। तो कप्तान पैट कमिंस की ये छोटी छोटी चीजें आपको नजर आती है कि किस तरह वो एक बेहतरीन दिमाग रखने वाला आदमी है। अच्छी चीज पैट कमिंस ने ये की कि इस दफा वो थोड़ा पहले बॉल करने आए। जब पहले हैदराबाद मैच आ रहा था तो आपको याद होगा मैंने ये पॉइंट रेस किया था कि पैट कमिंस को ना जब टारगेट थोड़ा सा कम है, अब देखने में 200 है लेकिन 200 भी फिलहाल तो कम ही लग रहा है ipl में, पैट कमिंस को थोड़ा ऊपर आना पड़ेगा बॉलिंग करने। आज जल्दी आए बॉल करने, क्योंकि इनकी टीम में ठीक है सब अच्छी बॉलिंग कर लेते हैं तकरीबन, लेकिन जो सबसे बेहतरीन इनकी टीम में पेसर है वो पैट कमिंस है। तो उनको उनके खिलाफ कोई ज्यादा चार्ज भी नहीं लेता, क्योंकि सबको पता है at the end of the day कि भाई ये पैट कमिंस है, ये ठीक गति पे बॉल डालता है और उसको हम एवं मुंह उठा के नहीं हम मार सकते, जितना मर्जी पाटा विकेट है। सो वो ऊपर आए, स्ट्रेटजी उनकी ठीक थी। और राजस्थान रॉयल्स खैर अभी तो टेबल के टॉप पे ही हैं, इनको जैसी इनकी फॉर्म चल रही है ज्यादा निराश नहीं होंगे क्योंकि कंफर्टेबल पोजीशन में है टेबल के टॉप पे, इतना कोई उनको फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर जीतते तो मजीद अच्छा फील करते, लेकिन इस हार के साथ भी वो खुश होंगे क्योंकि जब आपकी टीम आखिरी बॉल तक लड़ती है तो बॉस फिर मजा आता है। फिर आपके ड्रेसिंग रूम के अंदर यही बातें होती हैं कि वी फॉट वेल, हमने आज अच्छी फाइट की और यही हम देखना चाह रहे थे भारतीय टीम में सिलेक्ट होने वाले प्लेयर्स की तरफ से। जैसे आज यशस्वी ने अच्छी बैटिंग की, उनको कॉन्फिडेंस मिला होगा डेफिनेटली। यूजी चहल थोड़े से निराश होंगे, Sanju Samson को इजी नहीं होना कि यार ठीक है वर्ल्ड कप में मैं सिलेक्ट हो गया हूं, लेकिन उनको इंपॉर्टेंट है कि वो रन्स आगे लेके जाएं, क्योंकि क्रिकेट में हमेशा कहता हूं कि एक मोमेंटम का खेल है और जब आपका मोमेंटम टूटता है तो कभी-कभी टाइम लग जाता है उसको बनने में। बनाने वाले तो एक आधे मैच में भी बना लेते हैं, बट जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि cricket is a very funny game. Video पसंद आए आप शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं। Have a very good night.